इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं bank of baroda के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 163.60 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक में जो है 6.20% ऊपर के लेवल पे हमें क्लोजिंग भी देखने को मिल चुकी है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो स्टॉक में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पहले रेजिस्टेंस जोन था। फाइनली हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट के चलते स्टॉक में हमें फर्दर तेजी ऊपर की ओर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे चुकी थी। फिर उसके बाद में अगेन यहाँ पे हमें फॉल देखने को मिला। फॉल के चलते इसने जो है जहां से ब्रेकआउट लिया, जहां पहले रेजिस्टेंस था वही जो है अब यहाँ पे सपोर्ट बन चुका है। स्टॉक जो है एग्जैक्टली इसी लेवल पे आने के बाद अगेन जो है हमें ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी देखिए अगर आप यहाँ से फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते जल्दी स्टॉक में फर्दर तेजी हमें ऊपर की ओर और भी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल की बात करेंगे तो ऊपर के साइड में हमारा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल <clears throat> निकल कर आ रहा है 195 से लेके ऑलमोस्ट 190 का। ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर से इसको भी ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे देता है तो फर्दर और भी स्टॉक में हमें तेजी देखने को मिल सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो यहाँ पे हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ में, तो यहाँ पे देखिए प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी हमें ग्रोथ होते हुए यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन रेवेन्यू में हल्की सी यानी कि माइनस टू परसेंट जो है गिरावट देखने को भी मिल रही है। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, bank of baroda के जो है क्वार्टर थ्री के जो है रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं। प्रॉफिट जंप कर चुका है 75% ऊपर की ओर, तो इसके लिए जल्दी और भी स्टॉक में हमें तेजी देखने को मिल सकती है। और एक सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए, तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको उसमें एंट्री का प्लान बनाना है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। 32 एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 88% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफी अच्छी सलाह हम उसको कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें bank of baroda का चाहिए, हम यहाँ पे bank of baroda सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद देखिए स्टॉक का नाम हमारे सामने दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए इसको टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पे हमने पहले से ही इसको ऐड करके रख लिया है। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, ऑप्शन चेन नीचे की साइड में देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे में करेंगे। अभी हम यहाँ पे इसको डिलीवरी में रहने देते हैं। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें 150 क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे 150 क्वांटिटी एंटर करेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो। जैसे कि स्टॉक की प्राइस 163 चल रही है, आप इसको बाय करना चाहते हैं 160 पे, तो आप यहाँ पे लिमिट में एंटर करके रखेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि स्टॉक की जो भी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पर डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे हमें टच करना है। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। जैसे मैंने आपको डिलीवरी का बताया, सेम टू सेम इंट्राडे का रहेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।